नमस्कार, मेरा नाम है अभय यादव और आप सभी देख रहे हैं career point classes YouTube channel. आप सबका स्वागत है आज के इस नए टेन मिनट एवरी डे के नए एपिसोड में। और आज के एपिसोड का जो मुख्य विषय है वो बीते 26 नवंबर को जो दो दिवस मनाए जाते हैं आपके, पहला दिवस जो मनाया जाता है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस 26 नवंबर को मनाया गया और दूसरा दिवस जो था वो संविधान दिवस, Constitution Day जो था वो भी आपका 26 नवंबर को मनाया जाता है। तो 26 नवंबर जो आपका भी निकला है पिछले दो तीन दिन पहले, ये हम परीक्षार्थियों के लिए, हम सभी के लिए एग्ज़ाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि क्योंकि क्वेश्चन क्या करता है कि सीधा सीधा कभी पूछ लेता है और कभी कभी लिंक करके भी पूछता है। तो उन सभी पॉइंट्स पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं इस एपिसोड में। और तो भाई जल्दी से शुरू करते हैं। जितने लोगों ने लाइक नहीं किया वो सभी लोग लाइक कर दें, और जिन लोगों ने जो लोग नए हैं, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप सभी लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम लोग आते हैं राष्ट्रीय दुग्ध दिवस पे। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो है वो हर साल 26 नवंबर को मनाया जाता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो 26 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस, ये जो है डॉक्टर वर्गीज कुरियन, डॉक्टर वर्गीज कुरियन के जन्म दिवस के दिन मनाया जाता है। तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन का जो जन्मदिन है वो 26 नवंबर को होता है। उनके सम्मान में ये जो है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। अब आप कहेंगे किस प्रकार का सम्मान और क्यों सम्मान, तो मैं उसकी बात करता हूँ। डॉक्टर वर्गीज कुरियन जो थे, क्वेश्चन अगर आपसे सीधा सीधा कभी ये पूछ ले कि भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन थे, भारत में श्वेत क्रांति के जनक जो थे वो डॉक्टर वर्गीज कुरियन थे। सेकंड क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकता है कि ऑपरेशन फ्लड के नेतृत्व करता है। ऑपरेशन फ्लड हिंदी में लिखेगा, इंग्लिश में लिखेगा, आपको ऑपरेशन फ्लड ध्यान रखना है। ऑपरेशन फ्लड दिमाग में बाढ़ वाला शब्द नहीं लाना है, फ्लड से आप रिलेट करके वहाँ पे नहीं जाना है। ऑपरेशन फ्लड जो था वो दूध से संबंधित था, दूध क्रांति से संबंधित था, और उसके नेतृत्वकर्ता अगर पूछेगा ऑपरेशन फ्लड के नेतृत्वकर्ता, तो भी आप जवाब देंगे डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा the milk man of India, milk man of India पूछेगा, तब भी आप डॉक्टर वर्गीज कुरियन बताएंगे। डॉक्टर वर्गीज कुरियन जी जो थे उन्होंने देश में दुग्ध उत्पादन को बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए थे और इसी के परिणाम स्वरूप आज हम विश्व में पहले स्थान पर दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में हैं। भारत जो है वो विश्व में पहले स्थान पे है दुग्ध उत्पादन के क्षेत्र में। और भारत में अगर मैं बात करूं तो उत्तर प्रदेश राज्य जो है, अपना राज्य उत्तर प्रदेश राज्य दुग्ध उत्पादन में पहले स्थान पे है भारत में। ठीक है, तो दुग्ध उत्पादन से या राष्ट्रीय दुग्ध दिवस 26 नवंबर से अगर कोई क्वेश्चन बनेगा तो इन पॉइंट्स पे आप सबकी एक बार मैंने आप सबको मैंने ध्यान दिलाया। आगे मैं बात करता हूँ, 26 नवंबर को ही आपका दूसरा दिन मनाया जाता है, दूसरा दिवस मनाया जाता है संविधान दिवस। संविधान दिवस भी 26 नवंबर को मनाया जाता है। और ये जो दिवस है ये इसलिए मनाया जाता है, इसके पीछे की कहानी ये है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान संविधान सभा के द्वारा औपचारिक रूप से अपनाया गया था। संविधान सभा के द्वारा औपचारिक रूप से संविधान अपनाया गया था कब? भारत का संविधान अपनाया गया था कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। औपचारिक रूप से अपनाने का मतलब ये है कि पूरे देश में लागू नहीं किया था, उस संविधान के केवल 16 अनुच्छेद को निकाल के लागू किया गया था। कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। उसी दिन से हम लोग मनाते थे, अभी तक मनाते थे। देखिए एक पॉइंट मैं आपको और याद दिलाना चाहूँगा कि अभी तक हम लोग जो मनाते थे वो राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में मनाते थे, राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में मनाते थे किसको? 26 नवंबर को। लेकिन 2015 से इसका नाम बदल दिया गया और इसका नाम कर दिया गया है संविधान दिवस। और 2015 से ही क्यों? क्योंकि 2015 में doctor Ambedkar, B R Ambedkar ji की 125वीं जयंती उसी वर्ष हो रही थी, तो उनके सम्मान के लिए, उनको सम्मान देने के लिए इसका नाम क्या कर दिया गया? संविधान दिवस कर दिया गया। और मैं बात करूंगा कि अपना संविधान जो है वो पूर्ण रूप से कब लागू हुआ, तो आप सब जानते हैं गणतंत्र दिवस 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 को अपना संविधान, भारत का संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया था। मैं अपने संविधान की एक बात करूं, इसके कुछ मुख्य मुख्य पॉइंट्स की बात करूं जो कई बार सीधे सीधे क्वेश्चंस में पेपर में पूछ लिए जाते हैं, तो फिर आप उनकी मैं बात करूं कि दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान जो है, दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान जो है वो अपना भारत का संविधान है। इसको बनने में आपको समय, कई बार कई क्वेश्चन पेपर में आपका ये क्वेश्चन बना है कि इसको बनने में, इसको लिखने में कितना समय लगा, तो आप सब जानते हैं कि दो साल ग्यारह माह अठारह दिन, दो साल ग्यारह माह अठारह दिन जो है इसको बनने में समय लगा। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि संविधान के जनक कौन है, भारतीय संविधान के जनक कौन है, तो आप तुरंत बताएंगे doctor B R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar. एक और क्वेश्चन आपसे पूछता है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, भारत संविधान, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो भी आप आंसर देंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो थे वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और अपना जो संविधान है इसमें कई सारे बिंदु जो हैं वो अन्य देशों से भी लिए गए हैं, वो भी क्वेश्चन कई बार बनता है, तो उसका आप डिटेल कहीं से भी पढ़ सकते हैं कि किस राज्य से, किस देश से क्या चीज़ अपने संविधान में जोड़ी गई है, तो वो पॉइंट भी आपसे संविधान से बनता है। तो 26 नवंबर की मैंने बात करी, 26 नवंबर को दो दिवस मनाए जाते हैं, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस और संविधान दिवस। और इनसे अगर कोई क्वेश्चन बनेगा तो इस एपिसोड देखने के बाद आप कभी गलत नहीं करेंगे। आज के एपिसोड में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं किसी नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सबको नमस्कार और अपना प्यार ज़रूर दिखाइएगा। अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए ये नॉलेज किस प्रकार की है, आपको ये हेल्पफुल है कि नहीं है, और इस तरीके से और नॉलेज और वीडियोज़ बनाए जाएँ या नहीं बनाए जाएँ। चलिए मिलते हैं किसी नए एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।